गुड मॉर्निंग बच्चों, कैसे हैं आप सभी? Myself Bharat Kurseja, faculty of chemistry, Soching के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे आप सभी बच्चों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। बच्चों बच्चों हमारा चैप्टर चल रहा था chemical kinetics, जिसके अंदर लास्ट हमने थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन देख लिया था chemical kinetics का, और आगे भी बहुत बहुत सारी चीजें पढ़ ली थी। तो आज हम पढ़ने वाले हैं, वो पढ़ने वाले हैं बेटा रेट ऑफ अपीयरेंस या रेट ऑफ डिसअपीयरेंस। ठीक है बेटा, रेट के बारे में देख लिया था हमने लास्ट जो हमारी क्लास थी उसमें हमने रेट के बारे में देख लिया था, एवरेज रेट, इंस्टेंटेनियस रेट, तो रेट ऑफ रिएक्शन के बारे में देख लिया था हमने। ठीक है, तो इंस्टेंटेनियस रेट क्या होती है और उसके बाद जो एवरेज रेट क्या होती है, इन दोनों को देख लिया था हमने। तो अब हम बात करेंगे बेटा रेट ऑफ अपीयरेंस या रेट ऑफ डिसअपीयरेंस की। ठीक है, देखें तो रेट ऑफ अपीयरेंस और रेट ऑफ डिसअपीयरेंस। ठीक है, और बेटा अपनी प्रेजेंस जरूर दिखाएं, गुड मॉर्निंग बोल के, हाय बोल के, कैसे भी, लेकिन अपनी प्रेजेंस जरूर दे। ठीक है, तो बेटा मैं एक कहानी सुनाता हूं। ठीक है, इस कहानी को आप अदरवाइज मत लेना, इसको अपनी पढ़ाई से रिलेटेड करके लेना। मेरा एक फ्रेंड है, ठीक है, मेरा एक फ्रेंड है, उसको कोई पसंद आ गया, ठीक है, बालिग है, उसको कोई पसंद आ गया। अब उसको कोई पसंद आ गया तो वो क्या कर रहे हैं, शादी करना चाह रहे हैं, लेकिन घर वाले रोक रहे हैं, वो नहीं करने दे रहे हैं। तो वो क्या होंगे बेटा, डिसअपियर हो जाएंगे, भाग जाएंगे, डिसअपियर हो जाएंगे। तो क्या डिसअपियर होने से पहले, भागने से पहले क्या वो घर वालों की परमिशन लेंगे, नहीं लेंगे, या फिर वो वापस अपीयर जब भी होंगे, ठीक है, तो क्या वो घर वालों की परमिशन से अपीयर होंगे, नहीं होंगे। तो बेटा मैं आपको यही समझा रहा हूं कि जो आपकी रेट ऑफ अपीयरेंस है या रेट ऑफ डिसअपीयरेंस है, तो रेट ऑफ अपीयरेंस या रेट ऑफ डिसअपीयरेंस जो है वो आपकी वो स्टाइकियोमेट्री पे डिपेंड नहीं करती है। रिएक्शन के अंदर जो स्टाइकियोमेट्री है उस पर आपकी रेट ऑफ अपीयरेंस या रेट ऑफ डिसअपीयरेंस वो डिपेंड नहीं करती है बेटा। ठीक, देखें कैसे।
जैसे आपकी रिएक्शन है alpha A plus beta B से आपका gamma C plus delta D, ये आपका प्रोडक्ट बन रहा है। अब आप रेट ऑफ डिसअपीयरेंस निकालना चाह रहे हैं किसकी, रिएक्टेंट की, क्योंकि रिएक्टेंट के लिए तो रेट ऑफ डिसअपीयरेंस ही निकले ना ना बेटा, क्योंकि वो तो डिसअपियर हो रहा है, और प्रोडक्ट के लिए क्या निकलेगा, रेट ऑफ अपीयरेंस, क्योंकि वो क्या हो रहा है, अपीयर हो रहा है। क्लियर है? तो रेट ऑफ डिसअपीयरेंस रिएक्टेंट के बेस पे अगर आप निकालेंगे, मतलब रिएक्टेंट की निकालेंगे तो कैसे निकलेगा बेटा, change in concentration upon change in time, minus sign आएगा। क्यों आएगा बेटा? क्योंकि बात रिएक्टेंट की हो रही है, बात रिएक्टेंट की हो रही है, इसलिए साइन क्या आएगा बेटा, माइनस आएगा। क्लियर है? अब देखें आप, अगर आप रेट ऑफ डिसअपीयरेंस निकाल रहे हैं किसकी, ए की, तो रेट ऑफ डिसअपीयरेंस निकाल रहे हैं ए की, तो बेटा कैसे निकलेगा, माइनस, माइनस साइन आएगा, change in concentration of A del A और चेंज इन टाइम यानी डेल टी। ठीक है, ये तो आप अगर निकाल रहे हैं किसके लिए, एवरेज रेट के लिए, एवरेज रेट के हिसाब से, ठीक है, तो ये इस तरीके से हो जाएगा। अगर आप इंस्टेंटेनियस निकाल रहे हैं रेट ऑफ डिसअपीयरेंस तो minus D upon D T हो जाएगा। ऐसे ही rate of disappearance of B minus del B upon del T हो जाएगा। और अगर ये तो एवरेज के लिए हो गया, इंस्टेंटेनियस निकालेंगे तो minus D B upon D T हो जाएगा। क्लियर है? आ रहा है समझ में? बढ़ते हैं आगे। लेकिन अब अगर आप रेट ऑफ अपीयरेंस निकाल रहे हैं, रेट ऑफ अपीयरेंस निकाल रहे हैं, रेट ऑफ अपीयरेंस निकाल रहे हैं, तो बेटा रेट ऑफ अपीयरेंस किसकी निकलेगी, प्रोडक्ट की। किसकी निकलेगी बेटा, प्रोडक्ट की। तो कैसे निकलेगी रेट ऑफ अपीयरेंस, प्रोडक्ट की, प्लस, अब साइन क्या आएगा बेटा, प्लस आएगा। क्यों? क्योंकि बात किसकी कर रहे हैं हम, प्रोडक्ट की कर रहे हैं। तो change in concentration, change in concentration किसकी, प्रोडक्ट की, upon change in time, upon change in time.
क्लियर है? तो rate of appearance of C, rate of appearance of C, ठीक है, तो आप C की रेट ऑफ अपीयरेंस निकालेंगे और D की रेट ऑफ अपीयरेंस निकालेंगे, ठीक है। तो रेट ऑफ अपीयरेंस निकाल रहे हैं C की, तो del C upon del T, change in concentration of C upon change in time. और ये तो इंस्टेंट, ये तो एवरेज के लिए हो गया, इंस्टेंटेनियस के लिए क्या होगा, डीसी अपॉन टीटी हो जाएगा। Rate of appearance of D तो प्लस आएगा क्योंकि प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट अपीयर होता है, बढ़ता है टाइम के साथ, तो del D upon del T हो जाएगा, ठीक है। तो इसको आप, ये तो एवरेज के लिए हो गया, लेकिन इंस्टेंटेनियस के लिए निकालेंगे तो डी डी अपॉन डी हो जाएगा। क्लियर है? अब आगे बढ़ते हैं बेटा, अब एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, एक न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे, और इसमें एक बात का जरूर ध्यान रखें कि इसमें स्टाइकियोमेट्री जो है वो, स्टाइकियोमेट्री जो है वो नीडेड नहीं है, इसमें स्टाइकियोमेट्री का कोई रोल नहीं है बेटा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। अब एक क्वेश्चन आपके लिए लाया हूं मैं, four N H three plus S O two से क्या बन रहा है, four N O plus six H two O. तो write the expression of rate of appearance of NO. आपको रेट ऑफ अपीयरेंस निकालनी है किसकी बेटा, NO की रेट ऑफ अपीयरेंस निकालनी है। तो rate of appearance of NO क्या हो जाएगा, प्लस आएगा, प्रोडक्ट है। डी कंसंट्रेशन किसकी, NO की, D NO upon change in time, D NO upon DT हो जाएगा। ये इंस्टेंटेनियस के लिए है, अगर एवरेज के लिए निकालेंगे तो plus del NO upon del T हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पे बेटा कंसंट्रेशन आई है NO की, है ना, और चेंज इन टाइम आया है, चेंज इन कंसंट्रेशन आया है, यहां पे स्टाइकियोमेट्री का कोई रोल नहीं है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, उसके बाद देखें बेटा N2 plus three H two से टू एन एच थ्री बन रहा है, तो आपको write the expression of rate of disappearance, आपको अब रेट ऑफ डिसअपीयरेंस लिखना है किसका, H2 का। रेट ऑफ डिसअपीयरेंस लिखना है H2 का, तो rate of disappearance of H2, तो डिसअपियर हो रहा है, रिएक्टेंट है तो माइनस आएगा, change in concentration of H2 upon change in time हो जाएगा।
तो ये तो आपका एवरेज के लिए हो गया, और इंस्टेंटेनियस के लिए लिखेंगे तो minus D H two upon D T हो जाएगा। क्लियर है बेटा? तो ये आपका यहाँ पे रेट ऑफ अपीयरेंस और डिसअपीयरेंस हो गया। अब पढ़ेंगे बेटा रेट ऑफ रिएक्शन या रेट ऑफ रिएक्शन। अब रेट ऑफ रिएक्शन क्या होता है, इसके लिए भी मैं आप एक, आपको एक मैं एक कहानी सुनाऊंगा, ठीक है। कहानी सुनाने से क्या होता है बेटा कि चीजें ज्यादा याद रहती हैं। कहानी को अब अदरवाइज न लें, पढ़ाई से रिलेटेड करके लें। तो बेटा कहानी अब ये है कि अब मान लीजिए मेरा एक फ्रेंड और है, मेरा एक फ्रेंड और है, ये मत कहना सर आपके बहुत सारे फ्रेंड हैं, तो मेरा एक फ्रेंड और है, ठीक है। अब उसको कोई पसंद आ गया, वो अपने घर वालों से रजामंदी लेकर शादी करना चाहता है, ठीक है। तो बेटा अब उसको अपने घर वालों से रजामंदी लेनी पड़ रही है, तो वही वाली बात है कि यानी अब आप रेट ऑफ रिएक्शन निकाल रहे हैं, तो रेट ऑफ रिएक्शन निकाल रहे हैं तो बेटा अब आपको इसमें स्टोइकियोमेट्री की परमिशन जरूरी है, यानी reaction must be balanced. Reaction जो है वो बैलेंस्ड होनी चाहिए। रिएक्शन बैलेंस्ड होगी तभी तो आप स्टोइकियोमेट्री का यूज करेंगे ना बेटा। तो स्टोइकियोमेट्री का यूज करने के लिए रिएक्शन बैलेंस होनी चाहिए, ठीक है। तो रेट ऑफ रिएक्शन कैसे निकलेगा देखें, ये तो रेट ऑफ रिएक्शन अगर आप निकालेंगे तो सबसे पहले आप, ये आपकी इक्वेशन है chemical alpha A plus beta B से gamma plus plus delta Q बन रहा है आपका। तो रेट ऑफ रिएक्शन सबसे पहले तो आप निकालेंगे रेट ऑफ अपीयरेंस और डिसअपीयरेंस। तो ए के लिए क्या हो जाएगा, del A upon del T, ठीक है, माइनस, और बी के लिए क्या हो जाएगा, del B upon del T, किसमें, माइनस, सी के लिए क्या हो, पी के लिए क्या होगा, del P upon del T, change in concentration of change in upon change in time, यही होगा।
क्लियर है? उसके बाद किसके लिए निकालेंगे आप, Q के लिए, तो del Q upon del T हो जाएगा, del Q upon del T हो जाएगा। क्लियर है? अब यहां पे प्लस आएगा साइन, यहां पे भी प्लस आएगा। क्यों? क्योंकि ये प्रोडक्ट है, क्योंकि ये प्रोडक्ट है। तो बेटा अब ये तो हो गया आपका रेट ऑफ अपीयरेंस, ये रेट ऑफ रिएक्शन नहीं है, ये तो हमने रेट ऑफ अपीयरेंस लिखा दिया है सबका, या रेट ऑफ डिसअपीयरेंस लिख दिया है। ये तो रेट ऑफ डिसअपीयरेंस और ये रेट ऑफ अपीयरेंस हो गया, ठीक है। अब यहां पे अगर स्टाइकियोमेट्री का यूज किया जाए, यानी अल्फा, तो यहां पे अल्फा से डिवाइड कर देंगे। ए के लिए अल्फा है स्टाइकियोमेट्री, बी के लिए क्या है स्टाइकियोमेट्री बीटा, तो बीटा से इसको डिवाइड कर देंगे। पी के लिए क्या है स्टाइकियोमेट्री गामा, तो गामा से इसको डिवाइड कर देंगे। और अगर क्यू के लिए क्या है स्टाइकियोमेट्री डेल्टा, तो डेल्टा से इसको डिवाइड कर देंगे। तो अब जो ये आपका आया है बेटा, ये क्या आया है, rate of, rate of reaction. अब ये क्या बन गया, रेट ऑफ रिएक्शन। क्योंकि बेटा ये तो अल्फा मोल के लिए है, ये तो अल्फा मोल के लिए है रेट ऑफ रिएक्शन, ठीक है, और ये बीटा मोल के लिए है रेट ऑफ रिएक्शन, और ये गामा मोल के लिए है रेट ऑफ रिएक्शन, और ये डेल्टा मोल के लिए है रेट ऑफ रिएक्शन। तो बेटा सबके मोल तो अलग-अलग आएंगे। अब सबके मोल के बेसिस पे अगर रेट ऑफ रिएक्शन निकाला जाएगा तो बेटा रेट ऑफ रिएक्शन इसके कुछ और अलग मोल होंगे, इसके कुछ और अलग मोल होंगे, इसके कुछ और अलग होंगे, उसके कुछ और मोल होंगे। तो बेटा फिर ऐसे तो फिर रेट ऑफ रिएक्शन अलग-अलग आना चाहिए ना। लेकिन रेट ऑफ रिएक्शन कैसे अलग-अलग आ सकता है किसी भी रिएक्शन का, क्योंकि रेट ऑफ रिएक्शन की वैल्यू सेम रहती है। तो बेटा क्या करेंगे, इसके जो मोल्स, नंबर ऑफ मोल्स हैं उनसे डिवाइड करने पर, नंबर ऑफ मोल्स से डिवाइड करने पर ये एक मोल के हिसाब से रेट ऑफ रिएक्शन आएगा। ये एक मोल के हिसाब से क्या आएगा, रेट ऑफ रिएक्शन आएगा। तो इसीलिए आप रेट ऑफ रिएक्शन चाहे ए के बेस पे निकालें, बी के बेस पे निकालें, पी के बेस पे निकालें, क्यू के बेस पे निकालें, रेट ऑफ रिएक्शन आपका सेम ही होगा। क्लियर है? आगे देखते हैं।
आगे देखें, four N O three plus S O two से four N O plus six H two O बन रहा है। क्वेश्चन है एक, न्यूमेरिकल है, write the rate of reaction. आपको क्या लिखनी है बेटा इसमें? रेट ऑफ रिएक्शन लिखनी है। अब रेट ऑफ रिएक्शन लिखनी है तो रेट ऑफ रिएक्शन आप NH3 के बेस पे लिख सकते हैं, O2 के बेस पे भी लिख सकते हैं, NO के बेस पे भी लिख सकते हैं और H2 के बेस पे लिख सकते हैं। क्या करेंगे? Concentration of NH3 upon change in time. तो ये तो आपका रेट ऑफ क्या हो गया, डिसअपीयरेंस। लेकिन अगर मैं माइनस तो आएगा ही सही क्योंकि रिएक्टेंट है, फोर यानी स्टाइकियोमेट्री का भाग लगा दूंगा तो ये क्या हो जाएगा, रेट ऑफ रिएक्शन हो जाएगा। ऐसे ही concentration of O2, change in concentration of O2 upon change in time लिख दूं मैं तो ये तो बेटा आपका क्या हो जाएगा, rate of disappearance of O2। लेकिन अगर मैं माइनस तो आएगा क्योंकि रिएक्टेंट है, डिसअपियर हो रहा है, लेकिन स्टाइकियोमेट्री यानी फाइव से डिवाइड कर दूं तो ये क्या हो जाएगा, रेट ऑफ रिएक्शन हो जाएगा। क्लियर है? उसके बाद अब देखें आप, उसके बाद NO के बेस पे तो change in concentration of NO upon change in time, तो बेटा ये तो आपका क्या है, रेट ऑफ अपीयरेंस। अब प्रोडक्ट है तो रेट ऑफ अपीयरेंस आएगा, प्लस आएगा, ठीक है, प्लस आएगा, प्लस नहीं भी लिखा होगा तो भी तो प्लस ही माना जाएगा, किसी भी डिजिट के आगे अगर साइन नहीं लगाए तो प्लस ही मानते हैं, ठीक है। अब ये तो आप क्या होगा, rate of rate of appearance, लेकिन अगर मैं ये स्टाइकियोमेट्री फोर से डिवाइड कर दूं तो ये क्या बच जाएगा, रेट ऑफ रिएक्शन। आगे देखें H2O, तो H2O है बेटा, अब H2O change in concentration in H2 upon change in time, तो ये तो आपका क्या हो गया, rate of disappear, rate of appearance, ठीक है। अब ये प्लस में आएगा क्योंकि प्रोडक्ट है ये तो, लेकिन अगर मैं इसमें स्टाइकियोमेट्री यानी सिक्स से डिवाइड कर दूं तो ये क्या हो जाएगा बेटा, क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका रेट ऑफ रिएक्शन। क्या हो जाएगा, रेट ऑफ रिएक्शन। क्लियर है? तो बेटा अब ये तो आपके जो हमने रेट्स लिखी वो किसके लिए लिखी, एवरेज रेट के हिसाब से लिखी। इसको हम इंस्टेंटेनियस रेट के हिसाब से भी लिख सकते हैं, minus one upon four D N S three upon D T, minus one upon five D O two upon D T, plus one upon four D N O upon D T, plus one upon six D H two upon D T. Clear है?
आगे देखें बेटा, नेक्स्ट न्यूमेरिकल, ठीक है। इफ रिएक्शन 2NO2 से 2NO प्लस O2 हो रही है, मतलब 2NO2 से 2NO प्लस O2 बन रहा है, the reaction of formation of NO, तो reaction, the rate of formation of NO, जो रेट ऑफ NO के फॉर्मेशन की वो क्या है, 6 मीटर पर सेकेंड। अब आपको क्या दी है बेटा, dNO अपॉन dt, यानी रेट ऑफ अपीयरेंस दी है, रेट ऑफ अपीयरेंस दी है NO की, ठीक है, कितनी, 6 मीटर पर सेकेंड। द रेट ऑफ, तो आपको निकालने के लिए क्या बोला है, the rate of disappearance of NO2, तो NO2 के डिसअपीयरेंस की रेट निकालनी है आपको। अब बेटा, अब बेटा आप देखें रेट ऑफ रिएक्शन अगर देखें तो क्या होगा, किसके लिए रेट ऑफ रिएक्शन देखें तो क्या होगा, रेट ऑफ रिएक्शन होगा इसके लिए तो dNO2 अपॉन dt और 2 से डिवाइड करना पड़ेगा, स्टोइकियोमेट्री 2 है, माइनस लगेगा, रिएक्टेंट है, टू एनओ, एनओ के लिए dNO अपॉन dt, ठीक है, और 2 स्टोइकियोमेट्री है, डिवाइड 2 से करेंगे, ठीक है, और ये प्लस है क्योंकि प्रोडक्ट है, O2 dO2 अपॉन dt, ये भी प्लस में आएगा क्योंकि ये भी क्या है, प्रोडक्ट है। तो ये तो आपका क्या हो गया बेटा, रेट ऑफ रिएक्शन हो गया। ये रेट ऑफ डिसअपीयरेंस या अपीयरेंस नहीं है, रेट ऑफ रिएक्शन है। लेकिन यहीं से आपका रेट ऑफ डिसअपीयरेंस निकलेगा, किसका, NO2 का, किसका, NO2 का। क्लियर है। अब देखें बेटा यहां पर इनको किसको निकालना है आपको, rate of formation of NO, rate of formation या रेट ऑफ अपीयरेंस, बात एक ही है बेटा, रेट ऑफ फॉर्मेशन या रेट ऑफ अपीयरेंस दिया हुआ है किसका, NO का, तो ये दे रखा है आपको, इसकी वैल्यू दी गई है आपको, और आपसे पूछिए rate of disappearance, rate of disappearance आपसे पूछा गया है किसका, NO2 का, तो रेट ऑफ डिसअपीयरेंस तो ये हो जाएगा, स्टोइकियोमेट्री हटाना पड़ेगा। तो अब क्या करेंगे हम, इन दोनों वैल्यू को अगर ले लें तो यहां से हाफ से हाफ कैंसिल, तो minus D N O two upon D T equal D N O upon D T, rate of disappearance of NO2 हो गया, रेट ऑफ अपीयरेंस ऑफ NO हो गया। अब ये रेट ऑफ डिसअपीयरेंस है और ये रेट ऑफ अपीयरेंस है, अब ये रेट ऑफ रिएक्शन नहीं है। तो बेटा रेट ऑफ डिसअपीयरेंस आपको निकालनी है किसकी, NO2 की। तो NO2 की रेट ऑफ डिसअपीयरेंस निकालनी है, तो NO की रेट ऑफ अपीयरेंस की इक्वल है, तो 6 मीटर पर सेकंड आपका आंसर हो जाएगा किसका, rate of disappearance of NO2 का। क्लियर है? क्लियर है? आगे बढ़ते हैं बेटा। अब बेटा हम पढ़ेंगे types of reaction on the basis of mechanism, यानी मैकेनिज्म के बेस पर आपके रिएक्शन के कितने टाइप होते हैं। तो देखें बेटा, दो टाइप की आपकी रिएक्शन हो जाती हैं इस बेस पे। पहली होगी आपकी एलिमेंट्री रिएक्शन या सिंपल रिएक्शन या single step reaction. Single step reaction क्यों कहते हैं इसको? क्योंकि ये एक ही स्टेप में कंप्लीट हो जाती है। ठीक है, reaction which completes in single step, वो रिएक्शन जो सिंगल स्टेप में कंप्लीट हो जाए वो आपकी कौन सी रिएक्शन होंगी बेटा? सिंगल स्टेप रिएक्शन या सिंपल रिएक्शन या एलिमेंट्री रिएक्शन। क्लियर है? ठीक है, अब आगे देखें कॉम्प्लेक्स रिएक्शन या मल्टीपल रिएक्शन क्या होता है। Reaction completes in multiples, multi step, वो रिएक्शन जो मल्टी स्टेप में कंप्लीट होती है, यानी एक से ज्यादा स्टेप्स में कंप्लीट हो, जो एक स्टेप में कंप्लीट ना हो, वो क्या होंगी आपकी कॉम्प्लेक्स रिएक्शन या मल्टी स्टेप रिएक्शन। ठीक है, तो जो एलिमेंट्री रिएक्शन होती है do not need any mechanism, इनको कोई मैकेनिज्म की जरूरत ही नहीं होती, क्योंकि ये तो एक स्टेप में कंप्लीट हो गई तो कहां से मैकेनिज्म की जरूरत पड़ेगी। ठीक है, जबकि ये एक से ज्यादा स्टेप में कंप्लीट होती है आपकी एलिमेंट कॉम्प्लेक्स रिएक्शन, तो बेटा इसमें फिर मैकेनिज्म की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि पूरा मैकेनिज्म दे रखा जाएगा कि कैसे प्रोडक्ट बना है। अब बात करें हम किसकी, एलिमेंट्री रिएक्शन की, तो exponents in rate law is equal to stoichiometric coefficient of reaction. मतलब जो एक्सपोनेंट होते हैं रेट लॉ के, जो बेटा रेट लॉ होता है, रेट लॉ क्या कहता है, पहले मैं आपको रेट लॉ के बारे में बता देता हूं। रेट लॉ होता है कि किसी भी रिएक्शन की रेट को उसकी कंसंट्रेशन के बेस पर लिखना।
उसकी कंसंट्रेशन के, रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन के, सॉरी, किसी भी रिएक्शन की रेट को उस रिएक्शन के रिएक्टेंट की कंसंट्रेशन के बेस पर लिखना क्या कहला जाता, क्या कहलाता है बेटा? रेट लॉ कहलाता है, रेट लॉ कहलाता है। जैसे अभी आपकी ये रिएक्शन हो रही है A A plus B B से C C plus D D बन रहा है। अब रेट लॉ क्या कहता है? रेट लॉ के अकॉर्डिंग आपकी जो कंसंट्रेट रेट ऑफ रिएक्शन है वो किसके प्रोपोर्शनल हो जाएगी बेटा? वो प्रोपोर्शनल हो जाएगी किसके? ए एंड बी की। ए, क्योंकि आपके ए और बी क्या है? रिएक्टेंट है। ए और बी की कंसंट्रेशन के प्रोपोर्शनल हो जाएगी ये। तो बेटा अब यहाँ पे प्रोपोर्शनल साइन हटेगा तो के कांस्टेंट आ जाएगा, ठीक है, रेट कांस्टेंट। और अब बेटा यहाँ पे इसके कितने ए मोल्स हैं, तो ऊपर कितना आ जाएगा? ए आ जाएगा, ठीक है। और बी के कितने मोल्स हैं? बी, तो ऊपर बी आ जाएगा। तो ये आपका रेट लॉ के अकॉर्डिंग रेट हो जाएगा। तो बेटा ये तो रेट लॉ हो गया। Exponent in rate law is equal to, जो रेट लॉ के एक्सपोनेंट है ए एंड बी, वो किसके इक्वल होते हैं? Equal to stoichiometric coefficient of reaction. जो स्टोइकियोमेट्रिक कोएफिशिएंट रिएक्शन के, इनके इक्वल हो जाते हैं, है कि नहीं है? A plus B, A plus B equal हो जाएगा। और ये जो ए प्लस बी की जो वैल्यू है, ये जो ए प्लस बी की जो वैल्यू है, इसका सम आपका होता है ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। क्या होता है? ऑर्डर ऑफ रिएक्शन, जिसको आप एन से रिप्रेजेंट करते हैं। Can not be negative zero और फ्रैक्शन, जो कभी भी नेगेटिव जीरो और फ्रैक्शन नहीं हो सकता। क्लियर है? और इसके बात करें अगर कॉम्प्लेक्स रिएक्शन की, बेटा अगर हम बात करें तो कॉम्प्लेक्स रिएक्शन में क्या हो जाएगा? कॉम्प्लेक्स रिएक्शन में मैकेनिज्म इज मस्ट, मैकेनिज्म मस्ट होता है। मेन रिएक्शन अगर मान लीजिए आपकी ए से डी है, कोई भी मेन रिएक्शन है आपकी, यानी ए से डी आपका प्रोडक्ट बन रहा है, ए से प्रोडक्ट डी बनता है, तो बेटा ए से डायरेक्ट डी नहीं बनेगा, इसमें ए से पहले बी बनेगा, बी से सी बना, सी से डी बना, यानी ए से डी बनने में तीन स्टेप आई। तो बेटा ये मल्टी स्टेप में कंप्लीट हुई है रिएक्शन, इसलिए इसको मल्टी स्टेप रिएक्शन भी कहते हैं। क्लियर है?
अब इसके अंदर बेटा क्या होता है कि इसके अंदर आप, क्योंकि ये मल्टी स्टेप है, तो मल्टी स्टेप है तो आप इसकी रेट कैसे निकालेंगे? मल्टी स्टेप है, रेट कैसे निकालेंगे? क्योंकि इसमें तो एक स्टेप थी, रेट निकल गई, रेट लॉस है, इसमें कैसे निकालेंगे बेटा? इसमें जो है एक स्टेप ऐसी होगी जो आपकी स्लो स्टेप होगी, बाकी सारी स्टेप फास्ट होंगी। तो जो स्लो स्टेप होगी उसके बेस पर आप रेट को डिटरमाइन करेंगे। जैसे कोई भी स्लो स्टेप दी जाएगी, जैसे ये वाली दी हुई है बी से सी स्लो स्टेप, तो ये वाली स्टेप आपकी होगी रेट डिटरमाइनिंग स्टेप होगी, ठीक है, rate determining step RDS short में, शॉर्ट में थोड़ा चलना चाहिए, है कि नहीं। Rate of complex reaction is given by rate determining step. जो रेट होती है कॉम्प्लेक्स रिएक्शन की वो किसके थ्रू दी जाती है? रेट डिटरमाइनिंग स्टेप के थ्रू। तो रेट अब इस बेस पे कैसे निकलेगी? रेट इक्वल टू के, किसकी कंसंट्रेशन आ जाएगी अब? बी की, क्योंकि आप किसके बेस पे निकाल रहे हैं? स्लो स्टेप के बेस पे निकाल रहे हैं, रेट डिटरमाइनिंग स्टेप। क्लियर है बेटा? तो बेटा ये आपकी elementary reaction and complex reaction की बात हो चुकी है। अब हम पढ़ेंगे बेटा किसको? मॉलिक्यूलरिटी को। किसको बेटा? मॉलिक्यूलरिटी को। मॉलिक्यूलरिटी क्या होती है इसको जरूर देखें। अब आप बोर तो नहीं हुए ना? क्योंकि बेटा बोर नहीं होना है, मस्ती से पढ़ना है, मजे से पढ़ना है, खुश रहना है, ठीक है। तो बोर नहीं होए, पढ़ाई पे ध्यान दें। क्लियर है? क्योंकि बोर होएंगे तो बोर जैसा हाल हो जाएगा फिर, है ना। जैसे बोर इतने सस्ते में बिकते हैं ना, वैसे ही। तो अपनी वैल्यू भी कम नहीं होनी चाहिए, बोर नहीं होना है, पढ़ाई करनी है, ठीक है। मजाक कर रहा था ना, चलो वापस अपनी पढ़ाई पे आते हैं। मॉलिक्यूलरिटी, मॉलिक्यूलरिटी क्या होता है बेटा? तो मॉलिक्यूलरिटी क्या होता है? Total number of molecule, atom, ion participating in an elementary reaction. किसी भी एलिमेंट्री रिएक्शन के अंदर, यानी सिंगल स्टेप रिएक्शन के अंदर कोई भी पार्टिसिपेट करने वाले जो मॉलिक्यूल हैं या एटम हैं या आयन हैं, तो उनके जो टोटल नंबर हैं उनका सम क्या होता है आपका? मॉलिक्यूलरिटी होता है। क्लियर है? जैसे बात करूं मैं यहां पे, तो NH4NO2 से आपका क्या बन रहा है? N2 plus H2O। तो इसके लिए जो पार्टिसिपेट करने वाले जो मॉलिक्यूल हैं उनका उनका नंबर कितना है, कितने मोल हैं इसके, एक मोल, तो मोलिकुलरिटी क्या हो जाएगी इसके लिए, वन हो जाएगी। यहां पे टू एच आई से H two plus I two बनता है बेटा, तो यहां पे कितने मोल पार्टिसिपेट कर रहे हैं एच आई के, टू, तो कितनी हो जाएगी मोलिकुलरिटी, टू हो जाएगी। यहां पे एनओ के कितने, टू, और ऑक्सीजन का एक मोल रिएक्ट कर रहा है टू एनओ टू बनाने के लिए, तो यहां पे मोलिकुलरिटी कितनी हो जाएगी, टू प्लस वन थ्री। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। तो देखें बेटा, molecularity is a theoretical concept. Molecularity क्या है? थ्योरेटिकल कंसेप्ट है। थ्योरेटिकल कंसेप्ट होने का मतलब है कि मोलिकुलरिटी कभी आपकी जीरो नहीं हो सकती, नेगेटिव नहीं हो सकती, फ्रैक्शन में नहीं हो सकती। कभी आपने सुना है जीरो मोल रिएक्ट कर रहे हैं, माइनस थ्री मोल रिएक्ट कर रहे हैं, two upon three mole react कर रहे हैं, तो ऐसा नहीं सुना है ना आपने। आपने ये सुना है टू मोल रिएक्ट करेंगे, थ्री मोल, यानी जो मोलिकुलरिटी है आपकी वो हमेशा क्या होगी, पॉजिटिव इंटीजर होगी। क्या होगी बेटा, पॉजिटिव इंटीजर होगी। ठीक है, can not be negative, zero और फ्रैक्शन, कभी भी नेगेटिव जीरो या फ्रैक्शन नहीं होगी। आगे देखिए बेटा, एलिमेंट्री रिएक्शन। एलिमेंट्री रिएक्शन क्या होता है के लिए जो मॉलिक्यूलरिटी है आपकी वो स्टोइकियोमेट्री के इक्वल हो जाएगी और वही आपका क्या बनेगा, ऑर्डर बनेगा। ठीक है, जैसे ये एलिमेंट्री रिएक्शन है इसके लिए मैं मॉलिक्यूलरिटी कितनी होगी इसकी, ये वाली देख लें आप, मॉलिक्यूलरिटी किसकी होगी इसकी, टू प्लस वन थ्री होगी। स्टोइकियोमेट्री भी क्या है, टू प्लस वन थ्री, और ऑर्डर ऑफ रिएक्शन मैंने बताया था आपको, वो भी कितना हो जाएगा इसके लिए, टू प्लस वन थ्री हो जाएगा। क्लियर है? लेकिन अगर बात करें किसकी, कॉम्प्लेक्स रिएक्शन की, तो four complex reaction, four complex reaction molecularity is seen for each step. Molecularity each step के लिए देखी जाती है बेटा, सेपरेटली इन मैकेनिज्म। ठीक है, यानी इसका पूरा मैकेनिज्म देखा जाता है, क्योंकि बेटा इसमें मल्टी स्टेप होती है, तो मल्टी स्टेप होती है तो मोलिकुलरिटी ईच स्टेप के लिए आएगी। तो बेटा मेन रिएक्शन जैसे मान लीजिए आपकी है टू एच टू ओ से टू एन ओ से N two O two plus H two O.
ठीक है, ये बन रहा है, ये कॉम्प्लेक्स रिएक्शन है। तो फाइंड मोलिकुलरिटी, आपको मोलिकुलरिटी फाइंड करनी है बेटा। अब देखें तो मैकेनिज्म इसके लिए सबसे पहले पूरा देखना पड़ेगा अपने को, क्योंकि ये क्या है, कॉम्प्लेक्स रिएक्शन। सबसे पहले टू एनओ से आपका क्या बन रहा है, एन टू ओ टू बन रहा है। क्या बन रहा है बेटा, एन टू ओ टू बन रहा है। अब इसके लिए अगर मोलिकुलरिटी देखें तो बेटा इसके लिए फर्स्ट स्टेप के लिए मोलिकुलरिटी कितनी हो जाएगी, टू। फिर आपका N2O2 से H2 बन, N2O2 को H2O से रिएक्ट करा रहे हैं तो आपका N2O plus H2O बन रहा है, ठीक है। तो इसके लिए आपकी मोलिकुलरिटी कितनी है, टू, वन और वन टू। अब उसके बाद जो आपका N2O बन रहा है, जब आप उसको H2 से रिएक्ट करा रहे हैं तो N2 plus H2O बनेगा। ये पूरा यहां तक आपका क्वेश्चन दिया होगा एक तरीके से। अब यहां पे मोलिकुलरिटी कितनी, वन एंड वन टू। यहां पे बीच वाली स्टेप क्या है बेटा, स्लो स्टेप है, तो एक स्टेप स्लो दी जाएगी, ये वाली फास्ट है, ये भी फास्ट है। मैंने बोला था एक स्लो स्टेप दी जाएगी, ठीक है। अब बेटा यहां पे कॉम्प्लेक्स रिएक्शन के लिए अगर हम मान लीजिए कि ओवरऑल मोलिकुलरिटी निकालेंगे तो वो तो मीनिंगलेस है, क्योंकि ओवरऑल मोलिकुलरिटी नहीं निकल सकती। मोलिकुलरिटी किसके बेस पे निकलेगी, स्लो स्टेप के बेस पर। तो यहां पे मोलिकुलरिटी कितनी होनी चाहिए कॉम्प्लेक्स रिएक्शन के लिए, वन एंड वन टू होनी चाहिए। यानी कॉम्प्लेक्स रिएक्शन के लिए जो मोलिकुलरिटी है वो कितनी है बेटा, टू है। कितनी है, टू है। सॉरी मोलिकुलरिटी नहीं, मोलिकुलरिटी तो बेटा यहां पे टू नहीं होगी, मोलिकुलरिटी टू नहीं होगी, यहां पे जो आपका ऑर्डर है वो टू होगा। सॉरी थोड़ी सी मिस्टेक हो गई, जो ऑर्डर है वो टू हो जाएगा। देखें जो ऑर्डर है आपका, जो ऑर्डर है वो टू होगा। मोलिकुलरिटी तो आपकी इसी बेस पे निकलेगी, टू एंड टू फोर। मोलिकुलरिटी कितनी होगी, टू एंड टू फोर ही होगी। लेकिन अगर आप ऑर्डर देखेंगे तो ऑर्डर इसके लिए क्या होगा बेटा, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन टू होगा। क्यों? क्योंकि ऑर्डर ऑफ रिएक्शन किसके बेस पे निकलेगा आपका, स्लो स्टेप रिएक्शन के बेस पे निकलेगा। तो इसके लिए दोबारा मैं कह देता हूं आपसे, अगर आप मोलिकुलरिटी देखना चाह रहे हैं तो मोलिकुलरिटी कॉम्प्लेक्स रिएक्शन के लिए देखना चाह रहे हैं तो बेटा कॉम्प्लेक्स रिएक्शन कई स्टेप में होती है। अब ये जैसे तीन स्टेप में हो रही है, सबकी अलग अलग मोलिकुलरिटी आ रही है, तो क्या आप इसकी मोलिकुलरिटी को two plus two plus two क्या सिक्स बोलेंगे क्या? ऐसा नहीं होगा। इसकी मोलिकुलरिटी क्या होगी बेटा, इसकी मॉलिक्यूलरिटी क्या हो जाएगी, पूरी रिएक्शन की जो मॉलिक्यूलरिटी है वो सिक्स नहीं होगी, वो क्या होगी बेटा, वो मॉलिक्यूलरिटी आपकी होगी कितनी, वो आपकी टू प्लस टू फोर होगी मॉलिक्यूलरिटी इस रिएक्शन की, क्योंकि यहीं से देखा जाएगा मॉलिक्यूलरिटी को। लेकिन अगर मैं ऑर्डर की बात करूं तो ऑर्डर यहाँ पे कितना होगा, यहाँ पे क्योंकि वहां पे एलिमेंट्री रिएक्शन के लिए ऑर्डर मॉलिक्यूलरिटी के इक्वल था, लेकिन यहाँ पे ऑर्डर मॉलिक्यूलरिटी के इक्वल नहीं आएगा। यहाँ पे ऑर्डर क्या होगा बेटा आपका, यहाँ पे ऑर्डर आपका स्लो स्टेप के अंदर जो मॉलिक्यूलरिटी है वही आपका क्या होगा, ऑर्डर होगा। तो स्लो स्टेप में मॉलिक्यूलरिटी कितनी है, टू, तो ऑर्डर भी आपका कितना होगा बेटा, टू। क्लियर है? अब आई बात समझ में? तो वापस एक बार मैं रिपीट कर रहा हूं, किसी भी एलिमेंट्री रिएक्शन के लिए, जैसे ये एलिमेंट्री रिएक्शन थी, तो किसी भी एलिमेंट्री रिएक्शन के लिए, ये एलिमेंट्री रिएक्शन है, इसके लिए मॉलिक्यूलरिटी टू प्लस वन थ्री है, क्योंकि ये सिंगल स्टेप रिएक्शन है। तो बेटा स्टाइकियोमेट्री भी थ्री ही होगी इसकी, और ऑर्डर भी इसके लिए क्या होगा, थ्री ही होगा। क्लियर है? लेकिन बात करूं मैं किसकी, कॉम्प्लेक्स रिएक्शन की, तो कॉम्प्लेक्स रिएक्शन के लिए मॉलिक्यूलरिटी तो टू प्लस टू फोर हो जाएगी, लेकिन ये कई स्टेप में कंप्लीट होती है, तो हमें ये लगता है कि हम ये कई स्टेप में कंप्लीट है, हर स्टेप की अलग अलग मॉलिक्यूलरिटी आ रही है, तो सबकी मॉलिक्यूलरिटी अलग अलग निकाल के अगर हम उसका सम करके जो है ओवरऑल मॉलिक्यूलरिटी निकालेंगे तो वो गलत है, वो मीनिंगलेस है। इसकी मॉलिक्यूलरिटी क्या होगी, ये जो आपकी रिएक्शन दे रखी है to main reaction two plus two four, यही आपकी मॉलिक्यूलरिटी हो जाएगी। लेकिन वहां पे मॉलिक्यूलरिटी एलिमेंट्री रिएक्शन में मॉलिक्यूलरिटी किसके इक्वल था, वो था आपका मॉलिक्यूलरिटी इक्वल ऑर्डर था, यानी ऑर्डर और मॉलिक्यूलरिटी इक्वल थे वहां पे, और दोनों फिर किसके इक्वल थे, स्टाइकियोमेट्री के इक्वल थे, यानी वहां पे आपकी मॉलिक्यूलरिटी और ऑर्डर ऑफ रिएक्शन सेम था। लेकिन यहाँ पे मॉलिक्यूलरिटी तो आपकी फोर है, लेकिन ऑर्डर अगर आप निकालेंगे तो ऑर्डर आपका जो स्लो स्टेप में जो मॉलिक्यूलरिटी दे रखी है यानी टू, वही आपका क्या होगा, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन होगा। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। तो main value of main value maximum value of molecularity is three. जो मैक्सिमम वैल्यू वैल्यू होती है मॉलिक्यूलरिटी की वो थ्री होती है। मतलब किसी भी सिंगल स्टेप रिएक्शन के लिए मॉलिक्यूलरिटी मैक्सिमम थ्री ही ली जाती है, क्योंकि देखो यहाँ पे आप थ्री से ज्यादा नहीं है, किसी भी सिंगल स्टेप की बात करें तो सिंगल स्टेप में थ्री से ज्यादा मॉलिक्यूलरिटी नहीं ली जाती है, ठीक है।
ले सकते हैं, ऐसी बात नहीं है, लेकिन उससे ज्यादा लेंगे तो रिएक्शन उतनी अच्छी नहीं आएगी जितनी आनी चाहिए, प्रोडक्ट उतना नहीं बन पाएगा जितना बनना चाहिए अच्छा। तो मैक्सिमम मोलिकुलरिटी कितनी ली जानी चाहिए, थ्री ली जानी चाहिए। तो बेटा ये आपका मोलिकुलरिटी यहाँ पे खत्म होता है। और इसी के अंदर मैंने आपको ऑर्डर के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी दे दी, लेकिन ऑर्डर अपन वापस पढ़ेंगे, उससे पहले पर अपन पढ़ेंगे क्या बेटा, रेट लो। तो आज हम इतना ही पढ़ेंगे। आज हमने क्या पढ़ा बेटा, रेट ऑफ अपीयरेंस और rate of disappearance of reaction, और उसके अलावा क्या पढ़ा हमने, रेट ऑफ रिएक्शन के बारे में भी पढ़ा। अब हमारी जो नेक्स्ट क्लास रहेगी उसमें हम रेट लॉ से स्टार्ट करेंगे, रेट लॉ ऑर्डर ये सब पढ़ते हुए आगे बढ़ जाएंगे। और आज हमने एलिमेंट्री और कॉम्प्लेक्स रिएक्शन भी देख ली, जो मैकेनिज्म के बेस पर टाइप्स ऑफ रिएक्शन है, ठीक है। तो मिलते हैं बेटा नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए आप सभी बच्चों का तहे दिल से धन्यवाद है बच्चों। आप पढ़ते रहें, अपनी पढ़ाई जारी रखें और कोई प्रॉब्लम हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। जय श्री कृष्णा।